कहाँ से आ गई ये मुसीबत? अट देख रहे हो, ये पता नहीं कहाँ से आ गई। देखो समझो, यहाँ पे चलें आगे बढ़े हम लोग। Class ninth NCERT maths, मुझे लग रहा है कैमरा थोड़ा नीचे दबाया गया है। हाँ, तो आज हमारा जो मुख्य रूप से टॉपिक है वो इसको समझाना है। हाँ, ये इसको समझाना है, ठीक है। <clears throat> देखो एनसीईआरटी मैथ, फिर ऊपर गया क्या ये? फिर ऊपर ही गया, जाने दो, अब नहीं लिखूंगा नहीं दोबारा। आ, आप लोग ये बताओ, सभी लोग क्लास को लाइक कर दियो ना भैया। हम्म, देखो फिर अगर पढ़ना है तो आराम से पढ़ो, नहीं ज़्यादा नहीं बोलेंगे हम, वैसे भी ज़्यादा नहीं बोलने वाले। देखो फैन नहीं चलाया मैंने, पसीना हो रहा फिर भी, पंखा एसी कूलर सब बंद है इसी वजह से। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि भैया हो माइनस का टू है प्लस का पाँच है, ये किस चतुर्थांश में होगा? आप लोग बताओ किस चतुर्थांश में। और ये कौन सी मुसीबत है यार, सिक्सटी नाइन दिख रहा है इतना देर से, ये ना कम हो रहा है ना ज़्यादा हो रहा है। हाँ, ये मेरा ही मोबाइल ख़राब है का? आयुष कुछ समझ में आ रहा बच्चा? आर्यन, चलो जल्दी आप लोग बताओ तो। हाँ विशाल जी, बुखार लग गए हैं और बुखार चले भी गए हैं, अब मैंने भगा दिया उसे, आया तो था बड़ा लंबा, ले जाने आया था, लेकिन मैंने कहा नहीं अभी पढ़ाना है बच्चों को, अभी चलेंगे नहीं, हम पढ़ा लेंगे तब चलेंगे। चलो देखो आगे चला जाए। विपिन पढ़ लो बेटा, पढ़ लो पढ़ लो। <clears throat> देखो यहाँ पे समझो, मैंने कहा कि माइनस का टू प्लस का फाइव की चतुर्थांश में है, मैंने अभी कॉन्सेप्ट नहीं बताए, अब मैं कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, सुनो। सबसे पहले ये क्या होता बचवा, मूल बिंदु होता है जो कि जीरो जीरो होता है, ये जीरो जीरो माना जाता है, ठीक है।
उसके बाद इधर साइड में, दाहिनी साइड में सभी गिनतियाँ प्लस होती हैं, जैसे ये one two three four five six. Plus की बात ये होती है खासियत कि इसके आगे प्लस का साइन लगाओ या ना लगाओ ज़रूरी नहीं होता है, समझो मैं बता रहा हूँ सब, ठीक है। और हाँ, यहाँ पर अगर प्लस का साइन लगा दो तब भी कोई बुराई नहीं है। और बच्चा हो बेटा हो, इधर जो होता है इसे बोलते हैं यक्स अक्ष, इंग्लिश में एक्स एक्सिस बोलते हैं। ऊपर साइड जो होता है इसे बोलते हैं वाई अक्ष। एक मक्खी आई है पता नहीं कहाँ से, ये बड़ी सी मुझे परेशान कर रही है आज ये। ये plus one two three four five. और नीचे जो होता है वाई डैश अक्ष होता है, इसके अपोजिट जो होता है यक्स डैश। अरे थोड़ा ढंग से लगा दो ऐसे। एक बार अगर आप इसको अच्छे से समझ लोगे तो सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है। कौन सी प्रश्नावली है बेटा? 3.3 है। 3.3 का कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, 3.3 प्रश्नावली है। इधर साइड सब माइनस होगा, minus one, minus two, minus three, minus five. नीचे भी सब माइनस होगा। अब देखो भैया, ये समझना है तुम्हें, क्या समझना है कि जो माइनस टू और फाइव था ना, यहाँ पर जो यक्स का मान था वो माइनस था, वाई का क्या था, प्लस था। अब मुझे ये बताओ यक्स का मान किस किस चतुर्थांश में माइनस होता है, बोलो। यक्स की वैल्यू कौन कौन से क्वाड्रेंट में माइनस होती है, जरा सोच के बताओ। यहाँ पे समझो भैया, यक्स वाला ये है, एक इधर को आया है, ये माइनस है ना, बाकी तो हमें लगता है कहीं यक्स का माइनस होता नहीं है। एक के तरफ यक्स का माइनस है, एक तरफ वाई का माइनस है। चतुर्थांश की बात करें तो तुम कहोगे पहला कौन होता है, दूसरा कौन होता है। हाँ, चतुर्थांश की बात करें तो कहोगे पहला कौन है, दूसरा कौन है, ये चीज़ ना।
देखो शुरू कहाँ से करेंगे हम लोग पता है, जहाँ पे दोनों प्लस होता है वहीं से शुरू करते हैं। तो ये आपका फर्स्ट चतुर्थांश बनेगा। ये क्या बनेगा बचवा, देखो ये प्लस से घिरा है, यक्स वाला देखो इधर तो भी इसका प्लस है, वाई वाला देखो तब भी प्लस है, यानी इसमें जो चिन्ह होगा वो plus x comma plus Y होगा। ये कौन सा है, प्रथम चतुर्थांश है। पहले आप लोग बताओ ये ठीक है कि नहीं, किताब उताब लिए हो कि नहीं? हाँ किताब उताब लिए हो कि नहीं आप लोग? रुको मैं अभी किताब ले आता हूँ, एक मिनट भैया रुक के। चलो तो प्रथम चतुर्थांश समझ में आया वो है, अभी बताता हूँ डिटेल में, रुक जाओ मुझे भी बुक में देखने दो। अब इसमें आगे पढ़ाना क्या है, देखो सिर्फ पढ़ने वाले लोग रुकेंगे, बाकी लोग यहाँ से निकल लेंगे, क्योंकि जिनको पढ़ना है नहीं उन्हें यहाँ मज़ा नहीं आने वाली बेटा, इसमें दिमाग लगेगा ना, और दिमाग नाम की चीज़ अगर है नहीं तो पढ़ोगे कैसे, तो यहाँ पे दिमाग लेके आना पड़ेगा। हाँ हाँ सही बोल रहा हूँ, यहाँ पे दिमाग लेके आना पड़ेगा तुम्हें। देखो समझो, अब देखो यहाँ से समझो, तो पहला चतुर्थांश आपको पता है, जो चतुर्थांश काउंट करते हैं ये क्लॉकवाइज होता है ना, क्लॉकवाइज। तो ये फर्स्ट चतुर्थांश हो गया तो ये सेकेंड होगा, और ये थर्ड होगा, ये फोर होगा। क्यों? आप लोग पहले अच्छा इतना बना लो तो मैं बताता हूँ, जल्दी बनाओ। चलो इतना बना लो फटाफट, फिर मैं बताता हूँ, जल्दी बना लो फटाफट। बन गया सबका? बन गया, आगे बढ़ा जाए? चलो ठीक है, ओके ठीक है ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, सभी बना लियो तो आगे बढ़ते हैं। चलो ठीक है।
आगे बढ़ा जाए। वंश बेटा पढ़ाई कर लो, हाँ पढ़ाई कर लो, पढ़ाई कर लो। चलो तो प्रथम चतुर्थांश हो गया, द्वितीय क्या होगा जरा इधर साइड में देखो, ध्यान दो। आ, जो मैं आपको बता रहा था उसका थोड़ा अपोजिट, जो चतुर्थांश ये काउंट होता है वो एंटी क्लॉक होता है, ठीक है। तो ये पहला हो गया, उसके बाद सेकेंड आपका इधर आता है, ये आपका क्या होता है सेकेंड, सेकेंड चतुर्थांश होता है। इसमें दोनों प्लस होता है। सेकेंड में देखो बेटा यक्स माइनस हो जाता है, वाई प्लस में रहता है, यानी minus x comma plus y second में रहता है। अगर थर्ड में देखो तो यक्स भी माइनस है, वाई भी माइनस है, यानी माइनस यक्स और माइनस वाई, ये तृतीय चतुर्थांश। इसको ब्लॉक करो नालायक को, बेहुदा पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं ये बेवकूफ़ एक से एक। नाम में भी वैसे हरामखोर जैसे लगा लिया है, मतलब शुद्ध नाम भी नहीं है कि हाँ नाम जैसे नाम लगे। चलो देखो ये हो गया चौथा, चौथा चतुर्थांश। इसमें ध्यान दो आप लोग, यक्स अक्ष पे अगर चलोगे तो प्लस है बेटा, और वाई अक्ष पे चलोगे तो माइनस है, ठीक है। तो ये होता है चिन्ह का पूरा कॉन्सेप्ट। बात समझ में आया ना? वंश को परमानेंट के लिए यहाँ से हटा दिया गया, ठीक है। जो बात करेगा उसे बिना कुछ बोले हमेशा हमेशा के लिए ब्लॉक कर दिया जाए भाई, हमारी तरफ से यही आदेश है सभी को, ठीक है। जो भी इसमें मॉडरेटर हैं सभी फटाफट ब्लॉक करें, कुछ भी ना पूछे उनसे, क्योंकि सिर्फ पढ़ने वाले बच्चे चाहिए, हरामखोर टाइप के नहीं चाहिए बिल्कुल भी। चलो इसको बना लीजिए, ये आपके बहुत ही काम का है, इसको बना लीजिए, इसी आधार पे अब क्वेश्चन होंगे, ठीक है। जल्दी बना लीजिए। अनिल पाल, पल्लवी, प्रीति यादव, रोशन, सूर्यान सिंह, ठीक है। चलिए रविशंकर आ गए, चलो इसको बना लो, बन गया। अब अगर मैं पूछूं आप लोगों से तो आप लोग मुझे फटाफट जवाब देना दौड़ के, हाँ। चलो क्वेश्चन पूछ सकता हूँ ना अब मैं? अब तो तुम सरपट बताओगे ना। देखो सुनो, अब आपसे सिर्फ इतना ही पूछा जाएगा कि दिया गया जो मान है वो किस चतुर्थांश में है। तो चलो बेटा बताओ जल्दी से। तो आ, इसको मिटा दूं क्या? चीटिंग करोगे का? अच्छा कुछ देर चीटिंग कर लो, चलो कुछ देर चीटिंग कर लो फिर बताना। ये बताओ प्लस का पाँच माइनस का तीन ये किस चतुर्थांश में है? आ, जरा सोच के बताओ फटाफट, जरा सोच के बताओ किस चतुर्थांश में है। आप लोग एक बार बताइए, उसके बाद फिर हम आगे बात करेंगे, ठीक है? आ, जल्दी करिए, फिर उसके बाद आ, चलें आगे। चलिए ठीक है, ओके। कौन बताया? रविशंकर, शुभम, अमन, मनोज, और कोई? एनीवन? और कोई? ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड बच्चे, बहुत अच्छे। चलिए ठीक है, ठीक है, ओके, ठीक है। आ, विनोद, विनोद बच्चा तुम्हारा तो गलत है। आर्यन, देखिए मैंने अभी अभी आप लोगों को बताया कि पूरा चिन्ह का इधर सिस्टम बनाया हुआ है, अब तुम्हें दिख रहा है, तुम चीटिंग भी नहीं करने जानते हो तो क्या कहें। जैसे कहते हैं नहीं, नकल के लिए भी अकल चाहिए। अब तुम्हारे अगर इतनी अकल भी नहीं है कि तुम देख के नकल नहीं कर पा रहे हो तो फिर मैं आगे क्या बताऊँ। हम्म देखो मैंने कहा कि प्लस फाइव और माइनस का थ्री किस चतुर्थांश में होगा, यानी जो यक्स अक्ष है वो प्लस होगा, वाई अक्ष क्या होगा, माइनस होगा। तो यक्स अक्ष प्लस किसमें किसमें है? अगर इसमें देखो ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, अगर दाहिनी साइड चलते हो मूल बिंदु से तो प्लस होता है, और यक्स अक्ष जो है प्लस केवल दो चतुर्थांश में होता है, एक प्रथम में होता है, एक चतुर्थ में होता है। अब देखो प्रथम में और चतुर्थ में ये प्लस है तो दोनों में हो सकता है, लेकिन y माइनस किस में होगा, y माइनस किस में होगा? अगर प्रथम चतुर्थांश में देखोगे तो y भी प्लस है, लेकिन चतुर्थ वाले में y माइनस है, यानी फाइनल में इसका जो अगर आंसर बोलें तो चौथा चतुर्थांश होगा।
है ना, क्योंकि पहले में तो दोनों प्लस है, दूसरे में ही वाई माइनस है। तो जिनका जिनका फोर्थ में आ रहा उनका सही है, जिनका जिनका थर्ड में आ रहा उनका गलत है। और जो लोग हमें वैसे कहीं से ताक झांक कर रहे हैं वो क्लास में आके देखें तो ज़्यादा अच्छा दिखेंगे हम, सुंदर सा। हाँ चलिए ठीक है, यहाँ से लाइट चमक रही होगी सामने, क्योंकि मोबाइल सस्ता है, कैमरे में अच्छे दिखते हैं, मोबाइल में ओरिजिनल में दिख जाते हैं ना कैसे हैं हम। <laughs> चलिए तो अच्छा एक थी और बताओ भाई, देखो नकल करो अकल लगा के, यहाँ सब बना हुआ है, सिर्फ तुम्हें देख के बताना है बस। अगर मैंने कहा कि माइनस का टू कामा माइनस का फाइव, ये किस में है, तो यक्स अक्ष और वाई अक्ष दोनों माइनस है। गर्मी इतना तेज लग रही, लेकिन पंखा कूलर एसी सब बंद है, पसीना सिर से लेके पाँव तक जा रहा है, लेकिन ये सब सह रहे हैं आप लोगों के लिए, झेल रहे हैं। हाँ आप लोग तो कूलर में घुस के बैठे हो, एसी पंखा में, मज़ा भी आ रही ना। ये किस में होगा? अंशुमान का कुत्ता बिल्ली का सिर भेज रहा भाई। नाव्या गुप्ता ठीक है, आयुष, गीता, नरेश, रिंकू, पुष्पेंद्र, विपिन, शिवम, शंकर, आ, और कौन है, सूर्यांश, राहुल कुमार, आर्यन, न्यू मूवी 420, ये नाम है भाई इनका, न्यू मूवी, नहीं तो समझो कि हम कुछ दूसरा बोल रहे हैं। ज्योति सिंगरौल, अंशिका सरोज, हाँ ठीक है। देखिए ये इकलौता है अपने माँ बाप का। <clears throat> इकलौता का मतलब समझ रहे हो, जो दोनों में माइनस होता है वो एक ही चतुर्थांश में जाता है थर्ड वाले में, क्योंकि थर्ड वाला ही एक ऐसा चतुर्थांश है जिसमें यक्ष और वाई अक्ष दोनों माइनस होता है, जिसे बोलते हैं इसका दोनों तरफ से क्या है, इसके किस्मत और कर्म दोनों फूटा हुआ है। जैसे मेरा देख रहे हो इन लोग का बना हुआ है, तो इसको अब मिटा देंगे तब तुम लोग बताना। अब तक तो चीटिंग कर रहे थे, अब तक तो बता ले रहे थे, लेकिन अब बताओगे तब समझ में आएगा। और बचवा एक चीज़ और भी सुन लो, जो इसको कर लेंगे ना 3.3 का सारे क्वेश्चन कर लेंगे, क्योंकि इसी में से क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछा अलट पलट के। लेकिन अगर तुम इसको कर लोगे तो देखो थ्री पॉइंट थ्री में सिर्फ दो क्वेश्चन है, छोटा बड़ा बस दो है, केवल दो। अब ऐसे कुछ नालायक टाइप के हैं जो मुझे लाइव में आके नहीं देख रहे हैं, अभी वीडियो कॉल करके देखना चाहते हैं, मतलब यूट्यूब पे नहीं देखना चाहते हैं। इनकी इतनी बड़ी मतलब कहने का ये मतलब है कि यूट्यूब पे आएंगे तो कहीं वीडियो भी देखना पड़ेगा, हाँ पढ़ना भी पड़ेगा, ये भी मुश्किल है। पढ़ने वाले बच्चे हैं नहीं ये खब्बू लोग।
कुछ लोग तो समझ ही नहीं पा रहे होंगे हम बोल किसको रहे हैं। चलिए इधर देखिए, आप बताइए आप लोग। आ, जैसे मैंने एक पूछा छोटा सा, माइनस का सेवन और ये प्लस का टू किस चतुर्थांश में होगा? क्वेश्चन नंबर इलेवन डाल दो। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है प्लस एट और प्लस का फाइव, दोनों प्लस है, ये किस में होगा? जल्दी बताइए किस में होगा? अगला थर्टीन नंबर, आ, चलो सिक्स और माइनस का टू। हरिकेश यादव, शुभम सिंह, सत्येंद्र राय, आयुष शुक्ला, रोशन दुबे, नाव्या गुप्ता, गीता, अभिषेक, अंकित, राकेश, अंशिका, रिंकू, पल्लवी। देखो भैया जिनके नाम लंबे चौड़े हैं उनका हम एक नाम बोलते हैं स्टार्टिंग वाला बस, ठीक है, क्योंकि मुझे ज़्यादा इंग्लिश आती नहीं है, भूख लगी है मुझे बहुत तेज़ से और इस वजह से थोड़ा धीरे धीरे बोल रहे हैं। रवि यादव, बादर खान, मुकेश, ठीक है, वेरी गुड। चलिए ठीक है, बहुत अच्छे। अच्छा सारे क्वेश्चन का जवाब दो भाई, एक एक क्वेश्चन का जवाब दो जल्दी से। चलो मैं देख पा रहा हूँ हर किसी को, ईमानदारी से जो बता रहा वो तो अच्छा है, मैंने एक नहीं कई पूछा है। <laughs> कोई कह रहा है दाल में काला है तो कोई कह रहा है दाल ही काली है। नहीं दाल में काला नहीं है, आज पूरी दाल ही काली है। चलो जल्दी बताओ फटाफट, कितना आएगा? ज्योति सिंगरौल, कोशिश करो एक बार जल्दी से। पुष्पेंद्र, देखो बच्चा एक बार ट्राई कर लो, अच्छा रहेगा। अगर ये कर लिए तो तुम इसका मतलब चैप्टर ख़त्म कर लिए।
हाँ मैं किसी के कमेंट का इंतज़ार कर रहा हूँ, पता नहीं उसका कमेंट भी आ रहा है कि नहीं। कुछ बच्चे बोल रहे हैं दाल में काला है, कुछ कह रहे हैं कि दाल ही काली है। वैसे आज मैं बहुत भद्दा टाइप का दिख रहा हूँ क्योंकि पसीना हुआ है और वोल्टेज भी कम है लाइट का ना। हाँ चलो अब थोड़ा सुंदर दिखूंगा। चलिए आगे चलें। धोनी गुप्ता आ रहा समझ में? अच्छा मैं छुपा लेता हूँ क्वेश्चन, क्या साइड हो जाऊँ? चलिए ठीक है, तो आप लोग इसको कर लोगे ना? कर लोगे ना? हाँ ठीक है ठीक है, जो भी मिलेगा। आजकल मिल कहाँ रहा है खाने को कुछ। अच्छा एक और बता दो, माइनस का टू कामा फोर ये किस क्वाड्रेंट में होगा भैया? ये किस चतुर्थांश में होगा बताइए, जल्दी करिए, किस में होगा? देखो ये मक्खी फिर से आ गई, ये पता नहीं मुझे क्यों सता रही आज। पूरे कमरे में एक ही मक्खी है, ये मेरे पता नहीं कहाँ कहाँ बैठ जा रही। ये हो गया। अरे भाई चली जा देवी माँ, अभी तुम्हें हम अलग से कुछ दे देंगे जो तुम्हारी मांग होगी, लेकिन अभी चली जाओ, कुछ देर के लिए चली जाओ, पढ़ा लें बस। अरे मक्खी को बोल रहा हूँ, तुम लोग कुछ और मत समझना। ये तीन कामा माइनस वन, ये सब किताब का क्वेश्चन है तुम्हारे थ्री पॉइंट थ्री का। ये थ्री पॉइंट थ्री का क्वेश्चन है बच्चा, जल्दी कर लो। और मैंने सारा मंत्र बता दिया है, हाँ मंत्र बता दिया है, प्रैक्टिकल तुम्हें करना है। अब मैं बताऊं किस में है कौन, देखो समझो, माइनस यक्स अक्ष और ये प्लस वाई अक्ष ना, यानी माइनस यक्स और प्लस वाई। अब समझो यहाँ पे कहानी क्या है भैया। जब तुम चतुर्थांश बनाते हो ऐसे, यक्स एक्सिस इधर होता है बच्चवा, यक्स डैश इधर, वाई एक्सिस वाई डैश इधर, यही होता है, होता है ना। इधर साइड सभी नंबर प्लस, इधर भी प्लस, इधर माइनस, इधर माइनस, यक्स माइनस है वाई प्लस है, यानी ये बच्चा सेकंड चतुर्थांश में होंगे।
क्यों भैया? यक्स अक्ष पे माइनस आएगा, वाई अक्ष पे प्लस जाएगा, सेकंड में होगा। हाँ गीता, तुम्हारा इंटरनेट नहीं सही है तो मैं क्या करूं? इंटरनेट तो सही कर लो अपना ना। हम्म तो जैसे मैंने ये सब बताए ऐसे ही आपको करना है, समझ में आया ना? चलो हो गया, अब इसको कर लेना। हम्म तो आपका ये 3.3 का पहला ख़त्म हो जाएगा। और देखो तबीयत भी बहुत अच्छी है नहीं यार। हम्म तो मेरा मन है कि बंद कर दिया जाए, अब बंद कर दिया जाए, धीरे धीरे चलता रहेगा, ज़्यादा पढ़ाने के चक्कर में गड़बड़ा जाएगा। उस दिन भी ऐसे हुआ था, मैंने डीएलएड भी पढ़ाया था, तुम लोग का दो क्लास पढ़ाया था, एप्लीकेशन की आठ क्लास पढ़ाया था, सब कुछ पढ़ा के लेट गया। तो ठीक है, तो बहुत बहुत थैंक यू आप सभी को। क्लास को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा, जैसे ही पूरी तरह से अच्छे हो जाते हैं वैसे आपकी क्लास बड़ी बड़ी चलेगी। थोड़ा शरीर में एनर्जी कम है अभी, चिल्लाने वाली नहीं है, पानी वानी पीने को नहीं मिल रहा है। हाँ, ठंडा पानी पीने का मना है, गर्म पानी अंदर जाता नहीं है, यही सब समस्या है। हम्म ठीक है।